नमस्कास वागिता आप सभी का न्यूस वर न इंडिया में और मैं हूँ आपके साथ शाफ नियूपटनक लेटरिंग रिश्वाद करेंगे आज हर्याणा ने एक बार फिर वैश्विक स्तर पर देश का नाम रौशन किया है पैरिस ओलंपिक दोज़ाच चौबिस में भारत ने एक और मैडल अपने नाम कर दिखाया है अपने देश में हुनर और कला की कोई भी कमी नहीं है पैरिस ओलंपिक दोज़ाच चौबिस में 10 मीटर मिग्स्ट टीम खेल में मनुभाकर और सरब जोट सिंग ने मिलकर ब्रौँच मेडल जीता है मनुभाकर और सरब जोट सिंग ने अपने आज के इस मैच में दक्षिन कोरिया के लिए वन हो और ओहो ये जिन को माद दी है मनुभाकर ने इसी इवेंट के सिंगल्स इवेंट में ब्रॉंच जीता है मनुभाकर ऑलिम्पिक दोजार चौबिस में दो मेडल जीतने वाली पहली भाटिय वुमेन बनी है हर्याना के खिलाडियों के इस अच्छे प्रदर्शन पर मुख्यमिन्तुरी नायव सिंग सेनी ने निशाने बाद मनुभाकर और सरफजोथ सिंग दोरा 10 मीटर एव पिस्टल मिफ्ट टीम स्परथा में कांसे अपदक जीतने पर कहा कि मैं सरब जोट सिंग और मनु भाकर को बधाई देना चाहूंगा उन्होंने कांसे पदक जीत कर भारत का तिरंगा उचा करने का काम किया हमारी सरकार खिलाडियों के लिए उच्छा वर्धन के लिए लगातार तैयार है हम खिलाडियों को आगे बढ़ाने के लिए लगातार उनका सयोग करते रहते हैं कांसे पदक जीत कर खिलाडियों ने ना केवल हर्याणा बलकी देश का नाम रोशन किया मैं उन्हें बधाई देता हूँ आगामी खेलों में भी हमारे खिलाडी बहुत अच्छा प्रदशन कर रहे हैं हमें पूरा विश्वास है और पदक आएंगे बताते की मिश्रित टीम 10 मीटर एयो पिस्टल्स परधा के क्वालिफिकेशन राउंट में एक टीम के प्रतेक सदस को 30 मीनिट की समय अवधी में कुल 30 शॉट अलगाने थे शॉट्स की प्रतेक श्रिंखला में प्रती खिलाडी 10 शॉट और कुल मिलाकर भी शॉट होते हैं शिर्श चार टीमों को पदक राउंड के लिए क्वालिफाय करने का सब भागे मिला शिर्श दो टीमें स्वण के लिए खेल रही थी और तीसरी और चौथे स्तान पर रहने वाली टीमें कामसर के लिए आमने सामने थी मनु सरबजोत 193 अंकों के साथ छटे स्तान पर रहे जिसमें मनु का 98 अंक और सरबजोत को 95 अंक मिले थे अपनी दूसरी श्रिंकला में मनु और सरबजोत ने कुल 193 अंक हासल किये जिसमें मनु को 98 और सरबजोत को 97 अंक मिले हैं तो पैरिस ओलम्पिक में भारत को मेडल मिला है और ऐसे में मनु भाकर सरबजोत सिंग की जोडी ने एक कांसर पदक जीता और ये देश के लिए कौरव काक्षन है जहां मुख्यमिंतरी नायप सिंग सेनी ने दोनों को बढ़ाई एवं शुब कामनाई दी मुख्यमिंतरी ने कहा कि हमारा प्रदेश खिलाडियों के लिए हमेशा ततपर रहेगा और पूरे प्रतिबत्ता के साथ खिलाडियों के लिए कतम उठाए चाहेंगे पेरिस ओलम्पिक में भारत को दूसरा मैडल मिला है और मनुभाकर सरब जोच सिंग की जोडी ने काम से पतक जीता और आज हर्यानन ने एक बार फिर वैश्विक सुतर पर देश का नाम रोशन किया है पेरिस ओलम्पिक दोज़ाट सिंग ने मिलकर ब्रॉंच मैडल चीता मनुभाकर और सरब जोच सिंग ने अपने आज के इस मैच में दक्षिन कुरिया के लिए वन हो और ओह ये जिन को मात दी है मनुभाकर ने इसी इवेंट के सिंगल्स इवेंट में ब्रॉंच चीता था मनुभाकर ओलम्पिक दोज़ाट 24 में मैडल जीतने वाली पहली भारतिय बन गई है हर्याना के खिलाडियों के इस अच्छे प्रदेशन पर मुखेमिंतुरी नाइप सिंग सेनी ने भी बढ़ाई थी हर्याना के मुखेमिंतुरी नाइप सिंग सेनी ने निशानेबास मनुभाकर और सरब जोच सिंग द्वारा 10 मीटर एयर पिस्टिल मिक्स टीम स्परधा में कांसे पदक जीतने पर कहा मैं सरब जोच सिंग और मनुभाकर को बढ़ाई देना चाहूंगा उन्होंने कांसे पदक जीत कर भारत का तिरंगा उंचा करने का काम किया है हमारी स्वरकार खिलाडियों के उच्छा वर्थन के लिए लगतार तेयार है हम खिलाडियों को आगे बढ़ाने के लिए लगतार उनका सहयोग करते रहेंगे मैं बहुत बहुत बदाई देना चाहूंगा मनु भाकर जी और सर्ब जो सिंग जी को जिनोंने कांसे पदक जीत करके भारत के तरंगे को उचा करने का काम किया है मैं खिलाडियों को बहुत बहुत बदाई और शुब कामनाय देता हूं हमारी सरकार खिलाडियों के उत्सा वर्थन के लिए लगतार तत परत्यार है और खिलाडियों को मजबूत और आगे बढ़ाने के लिए सरकार ने विभिन परकार से खिलाडियों का सहयोग वो निरंतर करती रहती है मैं आज जो कांसे पदक जीत करके हमारे खिलाड़ी ने हमारे हरियाना का तो नाम उचा किया ही है परांतो हरियाना के साथ साथ पुरे देश का नाम भी उचा किया है मैं सभी खिलाडियों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ आने वाला जो और गेम चल रहे हैं उस गेम के अंदर भी हमारे खिलाड़ी और अच्छा प्रदर्शन वो दिखाएंगे और मेडल लेकर के आएंगे मैं सभी खिलाड़ीयों को बहुत बहुत बधाई और सुब कामने देता हूँ कि हमारे खिल नीती 2014 के बाद है देश के अंदर हरियाना हमारा आगे आकर के आता है मैं सभी हरियाना के खिलाड़ीयों को और देश के खिलाड़ीयों को बहुत बधाई और सुब